ओद्यो की छेतर पितंपूर में आज विद्धु दिभाग के आउटसोर्सिंग और सविधा करमचारी और निश्चित कालिन हर्ताल पर बेट गए हैं विद्धु दिभाग के अधिकारियों को ग्यापन में करमचारी ने मांग की है कि जितने भी आउटसोर्स और सविधा करमचारी है उन्हें नियमित किया जाएं और करमचारीयों का साफ तोर पर कहना है कि कई वर्षों से हमें आशवशन दिया जा रहा है बावजुद इसके अभी तक हमें नियमित नहीं किया गया है ग्यापन में हमने सरकार से मांग की है हम सभी करमचारीयों को नियमित किया जाएं और अगर सरकार ऐसा नहीं करती है तो हम लोग अनिश्चित कालिन हर्ताल पर बैठे रहेंगे सभी करमचारी एकत्रित होकर पिथमपूर विद्ध तो इनने अभी अनिश्चीत कारण जनता ही काफी प्रभावित हो रही है बिजली प्रदाय को लेकर कई कमपनिया उद्योग छेत्र है इससे दिक्कत नहीं होगी इसको कैसे आप सोट आउट तो होगी मेरा इनसे क्या है एक तो पहले कोई अफीशियल सुचना अपने तक अभी तक कायन हुए है अभी लेकिन हम से अभी भी हम इनसे अपील ही करेंगे कि जोकी अपन एक अथी अशक्त सर्वीस से जुड़े हुए है पॉब्लिक से रिलेटेड है और विजली का प्रवा सही रहे इसलिए पर प्रवा इसलिए हम इनसे अपील यही परन, और सुन दो सभीगां क्या मांगे तक आँ रहे इसलिए क्या मांगें आपकी यह आए देखिए आप ऊतád वार्शों से हैं साविधा कर्मचारी में का है कर रहे हैं और कई बार शाषन प्रशासन सरकार को अविरंदी दे चुके हैं लेकिन शाषन प्रशासन और सरकार हम लोगों भी ध्यान देनी रहें लेकिन संगठन के आदेश अनुसार हम लोग आज जो है अनिचित कालिन हर्तान है जो कि कोई भी कर्मचारी कारिया नहीं है कि कई फार हम लोग आवेदम दे चुक्ग है कि हम लोगों को नीमित्वट करें emia सभीधा कर्म चार्जाल के निमित करें लेकिन सरकार अंशुदी कर रहा है हमारी बातों को हम लोगों को शामा ही तक के बाउचरी पर साइन होती थी फे लिटक्ट प्रफुगा लेकिन सरकार हम पर कोई ध्यान नहीं अभी किता मिल रहा है आपको पैसे अभी हम लोगों को 9000 मिल रहा है आउट्सोर्सिंग को और समीधा वालों को कि अगर आगे क्या करेंगे और आगे करवाई अगर सरकार सुन लेती है तो अच्छी बात है अगर नहीं सुनती है तो यह कालीन हरताल जो जो यह जारी रहे सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना पुले